टॉपिक क्या है कि apparent weight of a body in a lift. Topic क्या है, कंसेप्ट है। देखिए, किसी भी बॉडी का वेट महसूस क्यों होता है? lift तो छोड़ो, हमें अपना वेट महसूस क्यों होता है? अरे पूरे होता है, खाते पीते घर के होता है तो होता है, हमारा जिनका नहीं होता हमारा ज़्यादा होता है। नहीं, नहीं खाते पीते घर के हैं इसीलिए होता है। क्यों हमें अपना वेट महसूस क्यों होता है? Because of the reaction force acting on me. जब हम बैठे होते हैं तो हमारी बॉडी पे रिएक्शन फोर्स काम करता है, इसीलिए हमको अपना वेट महसूस होता है। वो एक अलग कंसेप्ट है कि जैसे हम साठ किलो के हैं, हमारा वेट काम कर रहा है, हम हमारे दो पैर हैं, हैं पैर पे ऐसे रिएक्शन फोर्स काम कर रहा है, दोनों मिला करके ये रिएक्शन, ये हम हैं, ये रिएक्शन फोर्स काम कर रहा है। तो reaction force divided by area of the पैर, ये इतना प्रेशर काम करेगा, इतना फोर्स हमारी बॉडी पे काम करेगा। भाई फोर्स अपान एरिया प्रेशर होता है ना। फिर हम थक जाएंगे, फिर हम बैठ जाएंगे, ये मान के बैठ जाएंगे कि हमारे कमर की जो एरिया होगा पैरों के एरियाज की तुलना में ज़्यादा होगा। अब वो एक कोई महारानी थी, उनकी कमर उन्नीस इंच की थी, नाइनटीन इंच। अब वो, वो महारानी थी, जो ऐसे तो नहीं होगा। तो हमारी कमर की साइज़ हमारे पैरों की साइज़ से जो, जो पंजे हैं उससे ज़्यादा होगी, तो हम बैठ जाते हैं तो एरिया ज़्यादा हो जाता है, तो weight divided by area, pressure कम हो गया। हम फिर थक जाते हैं बैठे बैठे, तो हम लेट जाते हैं। अब पूरी बॉडी सरफेस पे आ गई, पूरी body divided by weight area divide करो तो प्रेशर और कम हो गया। अब लेटे लेटे भी थक जाते हैं, तो अब ये तो है नहीं कि <laughs> बेलन लेके हमको पापड़ बना दिया जाए और पतले हो जाएं, ये हो नहीं सकता है। तो अल्टीमेटली हम फिर उठ के बैठ जाते हैं। तो कुल मिलाकर के हमारे बॉडी पे जो रिएक्शन फोर्स एक्ट करता है वही हमारा वेट है। तो lift में क्या-क्या होता है ज़रा समझिएगा। हम जब lift में होते हैं तो पहला केस ये है, फर्स्ट केस lift का लेते हैं। फर्स्ट केस देखो, ये है lift और ये है lift के अंदर हम, ये है हम, ठीक है। तो एक तो हमारा वेट नीचे की ओर काम कर रहा है और हमारे पर लगने वाला रिएक्शन फोर्स ऊपर की ओर काम कर रहा है। अब lift या तो रुकी हुई है या तो कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रही है, यानी हमने मान लिया कि lift का एक्सेलरेशन कितना है, ज़ीरो। दोनों ही केस में अगर ए जीरो है तो यानी कि रुकी हुई तो रुकी रहेगी, और ए जीरो है अगर वो कांस्टेंट वेलोसिटी चल रही तो चलती रहेगी। और न्यूटन के हिसाब से अगर ए जीरो है तो आपके ऊपर नेट फोर्स लग रहा नहीं लग रहा है, हाँ या ना? मतलब अगर नेट फोर्स लग रहा है और नेट फोर्स बराबर एम इंटू ए होता है, ए जीरो है लेकिन फोर्स है आपके ऊपर, बोले तो नहीं लग रहा है, लग रहा है, और अगर आप कहते हो तो नहीं लग रहा है, मतलब आपके ऊपर नेट फोर्स नहीं लग रहा है, यानी आर इज इक्वल टू क्या होगा, एम जी। मतलब हमको अपने वेट के बराबर जो वेट होगा वही महसूस होगा, जितना होता है वेट, ठीक है, क्योंकि आर की वजह से ही हमारे ऊपर, भाई दूसरी तरीके से समझ लीजिएगा, मतलब R minus M G net force होता है, और चूंकि ए जीरो है तो नेट फोर्स कितना हो गया, जीरो, तो आर इज इक्वल टू क्या हो गया, एम जी। तो हमको अपना रियल वेट मालूम महसूस होगा, ठीक है। अब सेकेंड केस समझिएगा। सेकेंड केस ये है कि ये lift है। अब आप ये नहीं कहना lift तो नीचे आ गई है क्या, ऊपर चली गई क्या, अरे ठीक कहीं भी है, इसमें ये हम हैं और ये हमारा वेट एक्ट कर रहा है डाउनवर्ड, और ये रिएक्शन फोर्स काम कर रहा है अपवर्ड, और हमने माना जो lift है ना वो ए एक्सेलरेशन से ऊपर की ओर जा रही है। अब ध्यान समझिएगा, अब बताइए आर ज़्यादा या एम जी ज़्यादा, आर ज़्यादा या एम जी ज़्यादा, ज़्यादा कौन हुआ, क्यों? क्योंकि नेट फोर्स जिधर हो ज़्यादा लगेगा उधर ही तो बॉडी जाएगी ना। तो नेट फोर्स कितना आपके ऊपर काम कर रहा है, आर माइनस एम जी बराबर एम ए, तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, M G plus M A, यानी आप पे आपका वेट तो एक्ट ही कर रहा है और प्लस एम ए भी एक्ट कर रहा है। तो दूसरा केस हो गया जा करके, ठीक है। थर्ड केस समझिएगा, थर्ड केस ये वाला ले लेते हैं इसी में। थर्ड केस में क्या हम ले रहे हैं कि भाई lift नीचे की ओर आ रही है, तो नीचे की ओर आ रही है तो अब कौन ज़्यादा, आर ज़्यादा कि एम जी ज़्यादा? तो ज़्यादा नेट फोर्स कितना कर रहा है आपके ऊपर, एम जी माइनस आर बराबर एम ए, तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, M G minus M A. यहाँ से चाहो तो एम कॉमन ले लो तो ये जी प्लस ए हो जाएगा, यहाँ से एम कॉमन ले लो तो जी माइनस ए हो जाएगा। तो आपने क्या देखा कि जब ऊपर की ओर lift जाती है तो हमारा वेट ज़्यादा महसूस होता है, आर ज़्यादा है ना आपके ऊपर, और जब नीचे आती है तो हमको अपना वेट कम महसूस होता है। और जब वो कांस्टेंट वेलोसिटी चलती है या स्टेशनरी रहती है तो हमको अपना वेट वही महसूस होता है जो रियली होता है। आपने देखा होगा जो झूले होते हैं ना ऊपर से ऐसे आते हैं बिल्कुल, जब ऊपर से नीचे की ओर आ रहा होता है तो क्या महसूस होता है आपको, हल्का महसूस होता है। तो हमने बताया था कभी कभी उसमें छोटा बच्चा कोई बैठा होता है वो ऊपर ही हल्का हो जाता है, और नीचे वाले को महसूस हुआ कोई हल्का हुआ, लेकिन उसको महसूस हुआ है, बेचारा करे क्या, दिखाई नहीं पड़ रहा है ना। तो ये आपके केसेस हुए जा करके, ठीक है।